Hello friends, welcome to my YouTube channel Shiksha Mantra. मैं राधा चौधरी आपका स्वागत करती हूँ आपके चैनल Shiksha Mantra में। कैसे हैं आप लोग? I hope सब ठीक होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। चलिए फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एनपीई के बारे में, NEW EDUCATION POLICY। ये इसको जो हमारा 2020 में आया है रिवाइज होके, उसके बाद में ये क्या है, इसमें क्या चेंजेस आई हैं, क्या पुराने पॉलिसी में थी और क्या अब नई पॉलिसी में है, इसके बारे में फुल इन्फॉर्मेशन लेते हैं। तो जैसे कि हम जानते हैं कि एनपीई 2020 जो कि आपके अभी रिसेंटली के एग्ज़ाम्स में पूछा जाता है, तो ये आपका जो आया था वो 29 जुलाई 2020 को आया। तो कई बार ये भी पूछ लेता है कि एनपीई कब आया, तो यह 29 जुलाई 2020 को आया। यह जो है ये रिवाइज्ड है 1986 का, जो हमारी 1986 की जो EDUCATION POLICY था उसी को रिवाइज करके 2020 में दोबारा लाया गया है। यह जो है वो 34 साल के बाद आया है। जैसे कि हम जानते हैं 1986 का अपडेटेड है और यह 34 साल के बाद आया है आपका। हमारा जो पुराना पैटर्न था एजुकेशन का वो तो हमारा था ten plus two plus three, ये सबको पता है, ten plus two twelve, twelve के बाद ग्रेजुएशन। और अब का जो हमारा नया पैटर्न है वो है five plus three plus three plus four, मतलब फाइव जो है हमारा वो बच्चे की जो फाउंडेशन एरिया है उसको कवर करता है। उसके बाद हमारा थ्री जो है वो प्राइमरी में है, फिर उसके बाद जो हमारा three upper primary and four जो है हमारा वो सीनियर हायर लेवल का है। तो आपसे कई बार एग्जाम में ऐसा पूछ लिया जाएगा कि आपका नया पैटर्न जो है एनपीई 2020 का वो क्या है, तो इसको आप अच्छे से याद कर लीजिए, स्टार बना के इसको अपने नोट्स में कर लीजिएगा कि इसका जो नया पैटर्न है वो है five plus three plus three plus four. उसके बाद इसमें जो एज ग्रुप है, इसमें जो बच्चों को शामिल किया जाता है वो थ्री टू सिक्स ईयर्स के बच्चों को इसमें शामिल किया जाता है। जैसे थ्री इयर्स के बाद बच्चों को आंगनबाड़ी में जैसे एडमिशन करवाना, उसके बाद सिक्स इयर्स में बच्चों को फर्स्ट क्लास में डालना, तो ये इसके एज ग्रुप की बात है। उसके बाद अब जो नया EDUCATION POLICY है उसमें आपका थ्री टू, कई बार पूछ लिया जाएगा NEW EDUCATION POLICY में three to three to eighteen years है, क्या एज पॉलिसी है आपकी, तो उसमें आप बताएंगे कि थ्री टू एटीन ईयर्स है। ट्वेल्व ईयर्स तक में बच्चे का, सॉरी एटीन ईयर्स तक में बच्चे का ग्रेजुएट ट्वेल्थ हो जाता है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि फिफ्थ जो स्टार्टिंग के फाइव ईयर्स है जिसे हम फाउंडेशन एरिया बोलते हैं, उसमें nursery, L K G, U K G, first और सेकंड आएगा। तो यहाँ पे बच्चे का फाउंडेशन तैयार किया जाता है, बेस तैयार किया जाता है। उसके बाद जो बाकी के हैं हमारे थ्री इयर्स, उसमें हमारा थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ आएगा, जिसे हम प्राइमरी लेवल कहते हैं। और उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट है वो है थ्री, सिक्स, सेवन, एट, और उसके बाद आपका आएगा फोर्थ लेवल, जिसमें आपका आ जाएगा nine, ten, eleven and twelve class को, जिसे हम सीनियर हायर सेकेंडरी कहते हैं।
तो ये जो है, जैसे हम जानते हैं कि हमारे जो पहले थे एचआरडी मिनिस्टर, उसको अब चेंज करके हमारा एजुकेशन मिनिस्टर बना दिया गया है। इन, ये इस पॉलिसी को लेके आए, इन्होंने इसको लागू किया। एनपीई जो है वो फाउंडेशन एरिया पर ज़्यादा फोकस करती है। वो कहती है कि बच्चे का जो फाउंडेशन है, जो बेस है, वो उसकी अपनी लैंग्वेज में होनी चाहिए, उसकी रीजनल लैंग्वेज में होनी चाहिए या फिर हिंदी में होनी चाहिए, जिसमें बच्चा कंफर्टेबल है, जिससे बच्चा अच्छे से समझ सकता है। एनपीई जो कॉम्बिनेशन है, कई बार आपसे पूछ लिया जाएगा कि किस किस चीज़ का कॉम्बिनेशन है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि N P A nineteen eighty six को ही रिवाइज़ करके आया है, प्लस में इसमें आर टी ई जो हमारा राइट टू एजुकेशन एक्ट है 2009, उसको भी कुछ उसके भी पॉइंट्स को इसमें मिक्सअप किया गया है। तो हम ये कह सकते हैं कि एन पी ई जो है 2020 वह कॉम्बिनेशन है 1986 का और आर टी ई 2009 का। उसके बाद जैसे कई बार आपके एग्ज़ाम में पूछ लिया जाता है कि N C P, N C P F E C E का फुल फॉर्म क्या है। तो जैसे हम जानते हैं कि नेशनल से एन से हमारा नेशनल है, सी से करिकुलर एंड पी से pedagogy framework for early child education. इसको आप अच्छे से लिख लीजिएगा क्योंकि ये कई बार क्वेश्चंस में आ जाता है इसका फुल फॉर्म लिखने के लिए, तो इसके बारे में आपको ज़रूर पूछ सकते हैं। और जैसे ये हम जानते हैं कि ये जो जून 2017 में इसकी जो कमेटी में डाली गई थी, इसका जो प्रस्तावना डाला गया था वो कस्तूरी रंगन के अध्यक्षता में डाला गया था और ये प्रस्ताव पेश किया गया मई 2019 में। दो समय का, दो वर्ष का समय लगा था इसको पेश करने में। और उसके बाद जब ये आपका लागू हुआ एन पी ई 2020, तो इसके जो हेड थे वो थे आपके कस्तूरी रंगन साहब। तो ये कई बार पूछ लिया जाता है कि एन पी ई जब लागू हुआ तो इसके हेड या इसके चेयरमैन कौन थे, तो इनका जो नाम है वो कस्तूरी रंगन है। तो इसको भी आप स्टार बना के इस पॉइंट को आप लिख लीजिएगा। ये सब जो जो मैं स्टार के लिए बता रही हूँ ये सब पॉइंट्स से आपके क्वेश्चंस बनते हैं। उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया कि फिफ्थ ईयर्स तक तो, फिफ्थ क्लास तक तो बच्चों का फाउंडेशन एरिया होता है। उसके बाद जो है आ, हमारा जो थ्री है, फाइव प्लस थ्री, जो सिक्स क्लास बच्चे का जहाँ से स्टार्ट हो जाता है वहाँ से वो वोकेशनल लैंग्वेज पर, एजुकेशन पर भी ध्यान दिया जाता है। मतलब बच्चे को अपनी पढ़ाई के अलावा एक्स्ट्रा करिकुलर में भी एक्टिवेट किया जाता है, जो बच्चा सीखना चाहता है उसके एजुकेशन पे भी ध्यान दिया जाता है। उसके बाद फिफ्थ क्लास तक रीजनल लैंग्वेज में ही पढ़ाना है, जैसे कि आपसे मैंने पहले ही बात किया कि जिससे बच्चा कंफर्टेबल हो पाए और अपनी मातृभाषा को और अपनी पढ़ाई को दोनों को लिंक कर पाए और समझ पाए। उसके बाद इसमें जैसे N C F T C, इससे भी आपके क्वेश्चंस आ जाता है कि इसका फुल फॉर्म बताइए, तो इसके भी फुल फॉर्म आप नोट कर लीजिएगा। National curriculum framework teacher counselling, यह जो है ये टीचर्स के लिए होता है, ओनली फॉर टीचर्स। कई बार ये पूछ जाता है ये किसके लिए होता है N C F T C, तो ये हमारा टीचर्स के लिए होता है।
एनपीई जो है यह चहुमुखी विकास पर बात करती है। चहुमुखी मतलब बच्चे का होल डेवलपमेंट, मतलब बच्चा सिर्फ अपनी पढ़ाई वाले एरिया पे ही फोकस ना करे, उसके सारे एरिया पे फोकस किया जाए। उसके जो एक्स्ट्रा करिकुलर है उस पर भी फोकस किया जाए, जैसे स्पोर्ट्स में, डांस में, म्यूज़िक में या फिर एक्स्ट्रा चीज़ों में। इसलिए वोकेशनल एजुकेशन को भी इसमें बढ़ावा दिया जाता है। उसके बाद हम बात करेंगे ये जो है इसमें ये आपका जो जुड़ा था परख, कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि परख आपका कब इसमें इंक्लूड हुआ, तो 11 सितंबर को इसको जोड़ा गया। जैसे मैंने आपको बोला 29 जुलाई को ये EDUCATION POLICY आया था, लेकिन परख को जो जोड़ा गया वो 19 जुलाई सॉरी 11 सितंबर को जोड़ा गया। परख का जो हमारा फुल फॉर्म है वो performance assessment review and analysis knowledge of holistic development. जैसे मैंने बोला कि बच्चे का पूरा विकास, समग्र विकास होता है। तो ये आपका एनपीई का एक छोटा सा टॉपिक है जो कि आपके एग्ज़ाम में CTET में स्पेशली और जितने भी आपके भी टीचिंग एग्ज़ाम्स आने वाले हैं अपकमिंग है, उसमें इसे एक आध क्वेश्चन ज़रूर बनता है, क्योंकि ये भी नया नया पॉलिसी है। तो इससे 1986 से कम चांसेस हो गई, अब 2020 से ज़्यादा चांसेस होंगे। तो इसका जो एक बार हम शॉर्ट में देख लेते हैं, दोबारा रिवाइज़ कर लेते हैं। यह सबसे पहले आया था आपका 29 जुलाई 2020 को, और इसका जो फुल फॉर्म है NEW EDUCATION POLICY का, ये आपका जो रिवाइज्ड है वो 1986 का रिवाइज्ड है। कई बार आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा ये किसका कॉम्बिनेशन है, तो यह एनपीई 2020 सॉरी एनपीई 1986 और आरटीई एक्ट 2009 का कॉम्बिनेशन है। इसमें जो नया पैटर्न है, पुराना जो हमारा पैटर्न था वो था ten plus two plus three का, अब जो हमारा रिवाइज होकर नया पैटर्न आया है वो five plus three plus three plus four का है। तो फाइव तक जो है वो बच्चे का फाउंडेशन एरिया पे बात किया जाता है, बेस पे। उसके बाद बाकी का जो तीन साल है आपका थ्री इयर्स है वो बच्चे के प्राइमरी लेवल पे, फिर ऊपर आपके तीन साल जो है वो अपर प्राइमरी पे, और उससे आगे जो है आपका सीनियर हायर सेकेंडरी पे है। उसके बाद यह जो है ये कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में आया, तो इसका कई बार आपको हेड का नाम पूछ लिया जाए तो याद रखिएगा कस्तूरी रंगन अध्यक्षता में। और क्लास फिफ्थ तक जो बच्चों को पढ़ाने की बात हुई है वो रीजनल लैंग्वेज में हुई है, इस पे आप याद रखिएगा। और ये कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि वोकेशनल एजुकेशन कब से स्टार्ट किया जाएगा, ये तो आपका सिक्स क्लास से स्टार्ट किया जाएगा। उसके बाद आपके इसमें जैसे मैंने दो तीन फुल फॉर्म बताए, N C N C P F E C E का, जैसे national curriculum pedagogy and framework for early child education. उसके बाद आपका N C F T C जो कि टीचर्स के लिए है, national curriculum framework teacher counselling. उसके बाद आपका परख, परख से कई बार क्वेश्चंस पूछ लिया जाता है। परख का आगे आपका performance assessment review and analysis knowledge and holistic विकास। तो ये समग्र विकास के बारे में बच्चों की बात करती है। तो ये एक छोटा सा टॉपिक है, I hope आप सबको पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट हो तो आप इसको मुझे मैसेज कीजिए, आप मुझे कमेंट कीजिए, या फिर आप मेरे को इसके लिए आ, मेल भी कर सकते हैं। उसके बाद जो बच्चे मेरे चैनल पे नए हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, जो मेरे चैनल पे नए हैं वो उसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जो पुराने हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। Thank you so much. खुश रहिए, घर पे रहिए, सेफ रहिए। Bye bye.